नंगे पैर खून से सने होने के बाद भी लोगों को बचा रहे थे।
मीडिया ने modi को अपराधी मान लिया था,
उन्नीस सौ पिचासी में अहमदाबाद में दंगे हुए थे
लेकिन इन मंत्रों के अलावा एक जादू भी था modi के पास।
और उसके लोगों ने शेर को पिंजरे में बंद करके परेड करवाया चुनाव प्रचार के लिए,
सोनिया गांधी ने modi को मौत का सौदागर बोला।
और लोगों ने अपना खून तक आडवाणी को बर्तनों में भर कर दिया था इसमें दान।
उनमें से एक की बॉडी को तो म्यूटिलेट तक कर दिया गया था
पर Narendra Modi द्वारा BJP के लिए तीन सौ सत्तर सीटें बोलने का रियल रीजन मुझे कुछ और लगता है।
कि modi की रैली तक में बम ब्लास्ट कराए जाने लगे।
modi के घुसते ही वो उथल पुथल शुरू हुई जिसके कारण आज चार सौ पार के नारे लग रहे हैं। परंतु Narendra Modi को इसके बदले में प्रमोशन नहीं मिला था, बल्कि पनिशमेंट मिली थी। देखिए, आज देश की राजनीति जिस मोड़ पर खड़ी है उसने कई ऐतिहासिक राजनीतिक दलों के लिए एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस खड़े कर दिए हैं। प्रधानमंत्री ने संसद के पटल से खड़े होकर चार सौ सीटों के साथ वो अगली सरकार बनाएंगे ऐसा कहा है। कोई राजनेता जब तक धरातल पर प्रचंड लहर नहीं देख लेता तब तक एटलीस्ट संसद में ऐसा नहीं कह सकता। इस वीडियो के माध्यम से हम यही देखने का प्रयास करेंगे कि चार सौ सीटें संभव हैं और यदि संभव हैं तो इस जीरो से चार सौ तक की यात्रा को Narendra Modi ने कैसे पार किया है।
BJP को तीन सौ सत्तर सीट और एन डी ए को चार सौ पार।
लाल चौक में तो पंद्रह घंटे तक रॉकेट लॉन्चर, बम धड़ाके।
प्रधानमंत्री का BJP के लिए तीन सौ सत्तर और एन डी ए के लिए चार सौ पार का नारा मेरी दृष्टि में दो ही कारणों से हो सकता है। पहला कारण ऑपोजिशन को डिमोरलाइज करने वाला साइकोलॉजिकल खेल हो सकता है ये, और दूसरा सचमुच में ऐसी प्रचंड लहर का अनुभव हो सकता है। दो हज़ार उन्नीस में अकेले BJP तीन सौ तीन तीन सौ तीन सीटें जीती थी और आज चार सौ पार के नारे हैं। दो हज़ार उन्नीस में BJP चार सौ पैंतीस सीटों पर लड़ी थी। इस बार पंजाब और तमिलनाडु इन दोनों राज्यों में कोई बड़ा अलायंस उसके साथ नहीं है, तो दोनों राज्यों में मिलाकर लगभग तीस सीटें और अधिक लड़ेगी पिछली बार से। दोनों ही स्थानों पर BJP के लिए कोई बड़ा रिजल्ट थोड़ा मुश्किल है। पंजाब में किसान आंदोलन के कारण BJP को दिक्कत होगी और तमिलनाडु में वोट परसेंटेज तो जरूर बढ़ेगा पर अधिक सीटें जीतना शायद थोड़ा मुश्किल है। दो हज़ार चौदह में BJP का वोट शेयर इकतीस इकतीस प्रतिशत था और दो हज़ार उन्नीस में सैंतीस पॉइंट तीन छह यानी कि सैंतीस दशमलव तीन छह प्रतिशत, यानी लगभग छह प्रतिशत की बढ़ोतरी थी। और सीटें कितनी बढ़ी थी इससे? दो सौ बयासी से तीन सौ तीन यानी इक्कीस इक्कीस सीटें बढ़ी थी। अब दो हज़ार चौबीस में कुछ चीजें ऐसी हुई हैं जो वोट शेयर फिर से बढ़ने के आसार हैं और मान लीजिए कि यदि पाँच परसेंट का अपस्विंग फिर से हो जाता है यानी BJP बयालीस बयालीस प्रतिशत वोट शेयर पर भी पहुंच जाती है, तो भी पॉलिटिकल बाजार के मूल्यांकन के अनुसार BJP की टैली तीन सौ बयालीस तीन सौ बयालीस सीटों तक जाती है। और इन सब कारणों से मामला थोड़ा मुश्किल भी दिखता है तीन सौ सत्तर सीटों का। पर एक्चुअली में BJP का टारगेट बयालीस परसेंट वोट शेयर है ही नहीं। दिसंबर दो हज़ार तेईस में ऑफिस बियरर्स की एक मीटिंग में Narendra Modi ने BJP कार्यकर्ताओं को टारगेट दिया था पचास परसेंट वोट शेयर पार करने का, और इसके लिए अलायंस बनाए गए हैं, जैसे महाराष्ट्र में अजीत पवार के साथ, बिहार में nitish kumar के साथ और उत्तर प्रदेश में R L D के साथ। BJP के सीनियर लीडर्स कह रहे हैं कि हम बंगाल, ओडिशा और तेलंगाना में पिछली बार से बेटर करेंगे। जन की बात चलाने वाले प्रदीप भंडारी के अनुसार ग्यारह राज्य ऐसे हैं जहां इस बार BJP का वोट प्रतिशत जो है वो बढ़ जाएगा। पर Narendra Modi द्वारा BJP के लिए तीन सौ सत्तर सीटें बोलने का रियल रीजन मुझे कुछ और लगता है। दो हज़ार उन्नीस के चुनावों में बहत्तर बहत्तर सीटें ऐसी थी जिसमें BJP का कैंडिडेट रनर अप था और विनर कैंडिडेट से जितने वोट से वो पीछे रहा था वो नेशनल एवरेज से काफी कम था। तो BJP कदाचित इन बहत्तर सीटों पर नजर लगाकर बैठी है जो उनकी टैली तीन सौ सत्तर तीन सौ सत्तर को पार ले जाएगी। भारत के इतिहास में केवल एक बार कोई पार्टी चार सौ पार गई है, जब उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी की हत्या हुई थी और राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने थे। वो सेंटिमेंट्स में बहा हुआ चुनाव था। पर दो हज़ार चौबीस में भी भारत के पास एक ऐतिहासिक सेंटिमेंट है।
आज हमारे राम आ गए हैं।
यदि ये सेंटिमेंट चला तो सारे आंकड़े धरे के धरे रह जाएंगे और Narendra Modi के रीसेंट भाषण इस कॉन्फिडेंस को दिखाते भी हैं। पांच फरवरी को Narendra Modi ने संसद में खड़े होकर कहा था कि हमारा तीसरा टर्म ऐतिहासिक निर्णयों का होगा।
हमारा तीसरा कार्यकाल बहुत बड़े फैसलों का होगा।
कमाल की बात यह है कि पंद्रह दिसंबर दो हज़ार तेईस को, यानी इस स्पीच से लगभग बीस दिन पहले, यूट्यूब पर अवेलेबल एक पॉडकास्ट में एक एस्ट्रोलॉजर ने यही प्रिडिक्ट किया था।
अगले कुछ साल भारत में इस प्रकार के बहुत सारे डिसीजंस आपको देखने को मिलेंगे।
मतलब हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि नेशन वाइड रातों रात पॉलिसी चेंजेस और कोई को रोक नहीं पाएगा।
हाँ जी, नहीं रोक पाएगा।
ये बातें थोड़ी हैरान करती हैं और इसी हैरानी पर सर्च करते हुए मैं इस न्यूज़ पर पहुंच गया जहां नवंबर दो हज़ार सत्रह में एक एस्ट्रोलॉजर ने प्रेडिक्ट किया हुआ था कि दो साल तीन महीने में राम मंदिर का काम शुरू हो जाएगा। एग्जैक्टली दो साल बाद नवंबर दो हज़ार उन्नीस में राम मंदिर का निर्णय आया और कोर्ट ने तीन महीने में डिस्प्यूटेड लैंड को राम जन्मभूमि न्यास को देने के लिए कह दिया था। ये सभी बातें आपको आपके भविष्य के बारे में जानने के लिए क्यूरियस करती हैं और मेरी क्यूरियोसिटी मुझे एक एप्लीकेशन तक ले गई जिसका नाम है Astrotalk, जहां पर काफी सारे एस्ट्रोलॉजर्स हैं। पर मेरी बात पल्लवी जी से हुई चैटिंग के माध्यम से और फिर जो हुआ वो मेरे लिए काफी शॉकिंग था। चैट पर मेरी डेट ऑफ बर्थ और टाइम जानते ही पल्लवी जी ने मुझसे पूछा कि क्या मैं सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हूं या फिर सोशल मीडिया फील्ड से हूं। ये सुनकर मुझे काफी हैरानी हुई कि बिना फोटो और नाम के इन्हें ये कैसे पता चल गया। यहां से मेरा ट्रस्ट बढ़ा और उसके बाद मैंने दो हज़ार चौबीस के बारे में, अपने करियर के बारे में, फैमिली के बारे में काफी सारे प्रश्न किए उनसे। पल्लवी जी ने कुछ ऐसी बातें बताई जो केवल मैं और मेरी फैमिली जानते थे और मुझे कुछ सॉल्यूशंस भी बताए। ये मेरी बात थी, पर अगर आपको भी आपके बारे में कोई डाउट है, जैसे करियर को लेकर या रिलेशनशिप को लेकर या शादी को लेकर, तो आप भी Astrotalk पर किसी एस्ट्रोलॉजर से बात कर सकते हैं। link डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में है और पहली चैट इस link को यूज करने से आपको फ्री में मिलेगी। बाकी एन डी ए इस बार चार सौ सीटें जीत पाएगा या नहीं, ये भविष्य के गर्भ में है, परंतु जीरो से चार सौ पार की ये जर्नी BJP ने कैसे तय की और Narendra Modi का इसमें क्या योगदान है, वो आगे देखते हैं।
देखिए, आज चार सौ पार का नारा लगाया जा रहा है, ये एक दिन, महीने या साल में नहीं हो गया है। इसके पीछे लगभग पचास साल खेला गया एक खेल है और इस खेल में शुरू से ही एक बहुत बड़ा योगदान Narendra Modi का है, जिसका आरंभ होता है उन्नीस सौ सत्तर से। हिमालय से वापस आने के बाद उन्नीस सौ सत्तर में Narendra Modi आर एस एस से जुड़ गए और उन्नीस सौ इकहत्तर में पहली बार कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी की, जब भारतीय जनसंघ दिल्ली में सत्याग्रह कर रहा था बांग्लादेश को पाकिस्तान से मुक्त करवाने के लिए, और इसे लीड कर रहे थे अटल बिहारी वाजपेयी। इंदिरा गांधी ने खुलेआम होने वाले इस सपोर्ट पर प्रतिबंध लगाया हुआ था, तो जैसा कि Narendra Modi ने स्वयं बताया है, वो इस सत्याग्रह में थे और उन्हें इस कारण उन्नीस सौ इकहत्तर में तिहाड़ जेल जाना पड़ा था। इस अरेस्ट के बाद ही Narendra Modi आर एस एस के फुल टाइम प्रचारक बने थे, क्योंकि वो एक व्यक्ति की नजर में आ चुके थे, लक्ष्मण राव इनामदार, जिन्हें आप Narendra Modi के आइडियोलॉजिकल गुरु कह सकते हैं। उन्नीस सौ पचहत्तर में इंदिरा गांधी जी ने देश में इमरजेंसी की घोषणा कर दी और विरोधी दल के लीडर्स जेल में डाल दिए गए, जिनमें जनसंघ के सभी बड़े लीडर्स थे। और इस समय Narendra Modi को गुजरात लोक संघर्ष समिति का जनरल सेक्रेटरी बना दिया गया, जो कि आर एस एस का ही एक अंग था। इस ऑर्गेनाइजेशन में Narendra Modi का काम था पैम्पलेट्स छपवाना, सरकार के विरुद्ध आंदोलन को गर्म रखना, सरकार द्वारा वांटेड लोगों को सेफ हाउसेस का प्रबंध करना और सरकार की मार झेल रहे विरोधियों के लिए फंड्स और पॉलिटिकल शरण का प्रबंध करना। और ये सारे काम करते करते Narendra Modi को स्वयं भेष बदलकर रहना पड़ा था। ये बेसिकली पहली पॉलिटिकल पोस्ट थी Narendra Modi के जीवन की। जब उन्नीस सौ अठहत्तर नाइनटीन सेवेंटी एट में इमरजेंसी समाप्त हुई तो Narendra Modi को आर एस एस का रीजनल प्रचारक बना दिया गया और नाइनटीन सेवेंटी नाइन में दिल्ली भेज दिया गया आर एस एस के काम के लिए। अब देखिए, ये आर एस एस से जुड़ाव और ये आंदोलन ये पॉलिटिक्स का अंग है, पर अभी तक Narendra Modi चुनावी राजनीति या चुनाव लड़ने वाली किसी पार्टी से नहीं जुड़े थे और इसी कारण modi के चुनावी राजनीति से जुड़ने के पहले और बाद की तुलना आपको अवश्य देखनी चाहिए। उन्नीस सौ बावन में आर एस एस के पॉलिटिकल विंग यानी जनसंघ ने पहला चुनाव लड़ा और तीन सीटें जीती और उन्नीस सौ इकहत्तर में जनसंघ के रूप में अंतिम चुनाव लड़ा और बाईस सीटें जीती। यह प्रदर्शन एक ऐसी पार्टी के लिए अच्छा नहीं कहा जा सकता जो हिंदुत्व का ध्वज लेकर चल रही थी। जब उन्नीस सौ अठहत्तर नाइनटीन सेवेंटी एट में इमरजेंसी समाप्त हुई तो चुनाव करवाए गए। सारे विरोधी दल Congress के विरुद्ध मिलकर लड़े। जनता पार्टी नाम की एक पॉलिटिकल पार्टी बनाई गई और इस पार्टी ने Congress को हरा दिया। मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने और अटल बिहारी वाजपेयी विदेश मंत्री। पर यहां एक बड़ी समस्या खड़ी हो गई थी। जनता पार्टी जो थी वो सभी विरोधी दलों को मिलकर बनी थी और सब ये चाहते थे कि यदि आप जनता पार्टी से जुड़कर रहना चाहते हैं तो आर एस एस से रिलेशन तोड़ने पड़ेंगे और ये थोड़ा मुश्किल काम था। उन्नीस सौ अस्सी में फिर से चुनाव होते हैं और जनता पार्टी बुरी तरीके से हारती है और इसके बाद एक एग्जीक्यूटिव मीटिंग में यह रेजोल्यूशन पास किया जाता है कि जनता पार्टी का कोई भी सदस्य आर एस एस से नहीं हो सकता। और इसके बाद छह अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी को दिल्ली के फिरोज शाह कोटला में एक नई पार्टी का जन्म होता है, जिसे आप भारतीय जनता पार्टी के नाम से जानते हैं और जिसे अनाउंस करने वाले थे अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी। BJP के बनने का एक कारण यह भी माना जाता है कि जनसंघ इलेक्टोरल यानी कि चुनावी राजनीति में सक्सेसफुल नहीं था और साउथ में ऑलमोस्ट अनटचेबल था। पर यह वो दौर था जब Narendra Modi के हाथ सीधे राजनीति में नहीं घुसे थे। modi के घुसते ही वो उथल पुथल शुरू हुई जिसके कारण आज चार सौ पार के नारे लग रहे हैं। चलिए उस उथल पुथल को देखते हैं।
देखिए, एक बात तो सब मानते हैं कि Narendra Modi के प्रधानमंत्री बने बिना BJP चार सौ पार के इस नारे तक नहीं पहुंच सकती थी और Narendra Modi कभी प्रधानमंत्री नहीं बनते यदि गुजरात में बार बार जीत कर सी एम नहीं बनते तो। सरल शब्दों में गुजरात जीते बिना पूर्ण भारत जीतना और चार सौ पार के नारे की संभावनाओं तक पहुंचना ऑलमोस्ट असंभव था। पर एक समय पर गुजरात जीतना भी BJP के लिए असंभव ही था। कारण था महात्मा गांधी की हत्या के साथ संघ का जोड़ा जाना और दूसरा Congress के द्वारा एक स्पेशल पॉलिटिक्स को फॉलो करना जिसे खाम कहते हैं, के एच ए एम, और जिसका अर्थ होता है क्षत्रिय, हरिजन, आदिवासी और मुस्लिम। ये पूरा वोट बैंक Congress नेता माधव सिंह सोलंकी के द्वारा बनाया हुआ था और इतना स्ट्रांग था कि उन्नीस सौ पिचासी में Congress एक सौ बयासी में से एक सौ उन्यासी, एक सौ उनचास सीटें जीती थी। पर गुजरात में दो ऐसी घटनाएं हुई जिन्होंने गुजरात की राजनीति को BJP की दिशा में बढ़ा दिया और दोनों घटनाओं में Narendra Modi का बड़ा योगदान था। ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ उनासी नाइनटीन सेवेंटी नाइन को गुजरात के मोरबी में प्रलय का माहौल हो गया था जब मच्छू नदी में एक बना हुआ बांध टूट गया। मैंने प्रलय शब्द बहुत समझकर यूज किया है क्योंकि कई एस्टिमेट बताते हैं कि इसमें पच्चीस हजार लोग मारे गए थे। शव हर स्थान पर बिखरे पड़े थे, लगभग पूरा क्षेत्र पानी में डूब गया था और जांच में पता चला था कि एक मैन मेड डिजास्टर था ये। इस समय देश के अंदर जनता पार्टी की सरकार थी और इरिगेशन मिनिस्टर थे केशुभाई पटेल, जो स्वयं आर एस एस से थे। शुरू में वो तक यहां नहीं पहुंच पाए थे क्योंकि जान का खतरा था, पर इस सब के बीच में आर एस एस की एक टीम मोरबी में लगी हुई थी जिसे लीड कर रहे थे Narendra Modi. ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ उनासी के इस गुजराती अखबार में Narendra Modi और आर एस एस के बारे में लिखा हुआ है कि आर एस एस के कार्यकर्ता नंगे पैर खून से सने होने के बाद भी लोगों को बचा रहे थे और तीस से चालीस लोगों का अंतिम संस्कार रोज कर रहे थे। और दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी के इस टाइम्स ऑफ इंडिया के अंक में Narendra Modi इन्हीं पीड़ितों के लिए पांच लाख रुपए इकट्ठे करते दिख रहे हैं। आमतौर पर रेस्क्यू ऑपरेशन जो होते हैं वो कैओटिक होते हैं, पर यह रेस्क्यू ऑपरेशन स्मूथ था। जिन क्षेत्रों में आर एस एस के ये वॉलंटियर्स काम कर रहे थे वहां पर रिहेबिलिटेशन का कार्य तेजी से हुआ था और यहां से गुजरात में आर एस एस को एक नई दृष्टि से देखा जाने लगा था। इसके बाद एक दूसरी घटना हुई थी उन्नीस सौ चौरासी में, जब गुजरात के किसानों को अपनी फसल को दूसरे राज्यों में बेचे जाने से रोका जाने लगा था। गुजरात के किसानों ने इस कानून पर आंदोलन किया और इसे कहा गया खेड़ू आंदोलन। ये एक्चुअली में गुजरात का नमक तोड़ो कानून था, क्योंकि आर एस एस से जुड़े किसान संगठन भारतीय किसान संघ ने इसे अपने हाथ में ले लिया था और इसके कारण राजस्थान और गुजरात के किसान एक दूसरे को सरकारी आदेश को तोड़ते हुए फसल बेचने लगे थे। राजस्थान में इसकी प्लानिंग की थी ओम माथुर ने और गुजरात में इस आंदोलन की प्लानिंग के पीछे थे Narendra Modi. इसी आंदोलन ने BJP को गुजरात के गांवों तक पहुंचाया और इस प्रकार आम किसानों के मध्य एक गांधीयन तरीका अपनाकर गांधी हत्या का जो भूत था उसे हटाया गया। इसके अलावा उन्नीस सौ छियासी में एक और घटना हुई जब सरकार ने जगन्नाथ यात्रा पर रोक लगा दी, अहमदाबाद में पुलिस बैरिकेड्स लगवाकर, और अचानक से महावतों के द्वारा ट्रेंड हाथी यात्रा में शामिल हो गए, जिसके सामने पुलिस वालों की नहीं चली। सोर्सेज बताते हैं कि इसके पीछे भी Narendra Modi थे और इसका फल Narendra Modi को मिला उन्नीस सौ सत्तासी नाइनटीन सत्तासी में जब modi BJP Gujarat के जनरल सेक्रेटरी बना दिए गए। अब ये सारी जो घटनाएं थी ये बेस बनाने तक तो सही थी, पर गुजरात का चुनाव BJP ने उन्नीस सौ नब्बे में आकर जीता और इसके पीछे Narendra Modi और अब्दुल लतीफ के बीच हुए एक संघर्ष की कहानी भी है, जिसका रोल शाहरुख खान ने फिल्म रईस में किया था। चलिए गुजरात कैसे जीता गया वो देखते हैं। देखिए, किसी स्टेट में बेस बनाना और चुनाव जीतना ये दोनों अलग बातें होती हैं, क्योंकि चुनाव जीतने के लिए वोट डलवाने पड़ते हैं। दो हज़ार चौबीस में चार सौ पार का नारा एक बात है और वोट डलवाने अलग बात है। क्या modi वोट डलवा पाएंगे? वो गुजरात में हुए उन्नीस सौ नब्बे के चुनाव के रिजल्ट से पता चलेगा आपको। उन्नीस सौ पिचासी में अहमदाबाद में दंगे हुए थे और हिंदू मुस्लिम टेंशन्स बहुत ज्यादा बढ़ गई थी और इसी इंसिडेंट के बाद जगन्नाथ यात्रा पर रोक लगा दी गई थी। उन्नीस सौ सत्तासी में जैसे ही Narendra Modi गुजरात BJP के सेक्रेटरी बने, उनके सामने इस कम्युनल माहौल में एक पहाड़ जैसा टास्क था अहमदाबाद म्युनिसिपैलिटी के इलेक्शन जीतने का। modi के सेक्रेटरी बनने से पहले पार्टी का स्ट्रक्चर लचर था, तो उन्होंने आते ही पार्टी काडर को मोबिलाइज किया और पूरे क्षेत्र को तीन भागों में बांट दिया, ए, बी और सी। ए यानी जहां BJP स्ट्रांग थी, बी और सी वो क्षेत्र थे जिन्हें ए बनाना था और हर बूथ पर दस पार्टी वर्कर्स लगाए गए। अब इसी कम्युनल माहौल में अब्दुल लतीफ ये चुनाव लड़ने आ गया, जबकि वो जेल में बंद था। उसका चुनाव चिन्ह था शेर और उसके लोगों ने शेर को पिंजरे में बंद करके परेड करवाया चुनाव प्रचार के लिए। ये चुनाव को कम्युनल बनाने का तरीका था और BJP ने इसी कम्युनल फियर को रौंदने का प्रॉमिस कर दिया। इसका रिजल्ट क्या रहा? जिस चुनाव को जीतने की किसी ने आशा तक नहीं की थी, वहां BJP प्रचंड बहुमत से जीत गई। ये वही इलेक्शंस थे जब Amit Shah Narendra Modi से पहली बार मिले थे और इन चुनावों के साथ ही BJP गुजरात में एक सीरियस कैंडिडेट बन गई। पर एक शहर को जीतना एक स्टेट जीतना नहीं होता। BJP का कोई खास ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर नहीं था जो गुजरात उन्हें जीत कर दे दे। कैसे गुजरात को जीता गया उन्नीस सौ नब्बे में पहली बार, जो आज तक BJP वहां सत्ता से बाहर नहीं हुई है। Amit Shah के एक लेटर के अनुसार उन्नीस सौ अट्ठासी में एक मेंबरशिप ड्राइव चलाया गया था, जो पहले भी चलाए जाते थे, पर इस मेंबरशिप ड्राइव का मायने अलग था, क्योंकि इस मेंबरशिप ड्राइव को संगठन पर्व कहा गया, जिसका मतलब था कि इसे फॉर्मेलिटी ना मानकर एक त्योहार की तरह मनाया जाए। इंस्ट्रक्शंस थे कि हर नए मेंबर का नाम रजिस्टर में नोट होगा, जिसका ऑडिट किया जाएगा जिला स्तर पर। और इसके बाद जो काम हुआ उसे मास्टर स्ट्रोक कहा जा सकता है। Narendra Modi ने BJP काडर को कहा कि हर पंचायत चुनाव में दो मेन कैंडिडेट होते हैं, एक जीतता है और सबकी नजरों में आ जाता है और जनरली ये Congress या जनता पार्टी का होता है, दूसरा कैंडिडेट हारता है और भुला दिया जाता है। पर इस हारे हुए कैंडिडेट के पास भी तीस परसेंट के पास वोट शेयर होता है। तो BJP काडर को इन हारे हुए कैंडिडेट्स को पार्टी की विचारधारा से जोड़कर इन्हें BJP में लाना था। यह वो लोग थे जिनके साथ बीस तीस परसेंट वोट शेयर आराम से जुड़ा हुआ था और इस प्रकार उन्नीस सौ नब्बे के चुनाव की तैयारी हुई। परिणाम क्या रहा? जनता दल के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ा गया और उन्नीस सौ पिचासी में जिस BJP ने केवल ग्यारह सीटें जीती थी उसने गुजरात में सरकार बना ली जनता दल के साथ मिलकर। उस दिन के बाद से आज तक BJP गुजरात में सत्ता से नहीं हिली है और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर का स्ट्रांग होना है। परंतु गुजरात जीतना भारत जीतना नहीं था। भारत कैसे जीता गया और उसमें Narendra Modi का क्या योगदान था, वो आगे देखते हैं।
Gujarat में बेस बनाने से लेकर गुजरात में चुनाव जीतने तक Narendra Modi का रोल अभी तक हमने देखा, परंतु गुजरात में सरकार बनाना और भारत में सरकार बनाना दोनों अलग बातें हैं। उन्नीस सौ चौरासी के चुनावों में BJP ने केवल दो सीटें जीती थी। नवंबर उन्नीस सौ नवासी नाइनटीन एटी नाइन के चुनावों में पिचासी पचासी सीटें, उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में एक सौ बीस सीटें और उन्नीस सौ छियानवे के चुनाव में एक सौ इकसठ एक सौ इकसठ सीटें। सरल शब्दों में कहें तो नवंबर उन्नीस सौ नवासी से अचानक BJP की सीटें अप्रत्याशित रूप से बढ़ गई थी और संयोग से नवंबर उन्नीस सौ नवासी ही वो समय था जब राम जन्मभूमि पर शिलान्यास किया गया था। एक बात पर सभी राजनीतिक पंडित एक मत हैं कि यदि राम जन्मभूमि आंदोलन नहीं होता तो BJP को सत्ता तक पहुंचने में पता नहीं कितना समय लग जाता। और राम जन्मभूमि में सबसे बड़ा प्रमुख आंदोलन बना था राम रथ यात्रा, जिसका आरंभ सोमनाथ से किया गया था और जिसका समापन हुआ था अयोध्या में। Narendra Modi रथ यात्रा चैंपियन कहे जाते थे क्योंकि उन्होंने यात्राओं का एक पूरा दौर गुजरात में आरंभ किया था, जिनमें से एक प्रमुख थी उन्नीस सौ नवासी में निकाली गई लोक शक्ति रथ यात्रा, जो कि गुजरात में दस हजार गांवों से होकर निकली थी और उन्नीस सौ नब्बे में गुजरात सरकार बनाने का एक बहुत बड़ा कारण बनी थी। शायद इसी कारण गुजरात क्षेत्र में राम रथ यात्रा प्लानिंग के लिए Narendra Modi को चुना गया था। Narendra Modi ने इस राम रथ यात्रा के लिए उन क्षेत्रों को चुना जहां BJP थोड़ी कमजोर थी और यह यात्रा गुजरात में छह सौ गांवों से निकली, जिनका आरंभिक पॉइंट था सोमनाथ का मंदिर, और लोगों ने अपना खून तक आडवाणी को बर्तनों में भरकर दिया था इसमें दान। जिस दिन यह यात्रा आरंभ होनी थी उससे पिछले दिन लाल कृष्ण आडवाणी ने क्षेत्र को देखा और उन्हें संशय हुआ था कि यह यात्रा सक्सेसफुल होगी भी या नहीं, क्योंकि ना पैम्फलेट्स लगे हुए थे ना बड़े बड़े झंडे। परंतु जिस दिन यात्रा आरंभ हुई उस दिन क्षेत्र का हाल ये था और Narendra Modi मंच पर थे आडवाणी के साथ।
मुख्यमंत्री माननीय कल्याण सिंह, माननीय सुंदर सिंह, उषा भाव जी।
जहां यात्रा जा रही थी वहां स्थिति कुछ ऐसी थी। इस यात्रा का अगला पड़ाव था महाराष्ट्र और वहां का उत्तरदायित्व दिया गया था प्रमोद महाजन को। प्रमोद महाजन ने गुजरात का रिस्पांस देखने के बाद आडवाणी जी को कहा कि भाई ये सब उम्मीद महाराष्ट्र में मत करना। Narendra Modi गुजरात से निकलकर मुंबई तक रथ यात्रा में शामिल रहे थे और रथ यात्रा का आरंभ इतना सक्सेसफुल था कि रथ यात्रा का अंत जब तक हुआ तो कुछ ऐसा माहौल था। यही रथ यात्रा BJP को सरकार बनवाने तक ले गई, परंतु इसके अलावा एक तिरंगा यात्रा भी निकाली गई थी जो कन्याकुमारी से कश्मीर तक गई थी और जिसका एजेंडा था कश्मीर के लाल चौक में तिरंगा जाकर फहरा के आना, और जिसने BJP को एक राष्ट्रवादी छवि देने का काम किया। इस यात्रा को भी Narendra Modi ने ही संचालित किया था और इसी यात्रा पर आतंकवादियों ने ब्लास्ट की धमकी दी थी।
रॉकेट लॉन्चर, बम धड़ाके, गोलियां।
कुल मिलाकर गुजरात में और राष्ट्रीय लेवल पर जिन कार्यों ने BJP को सत्ता तक पहुंचाया, उनके फेस भले ही कोई और लोग हों, पर उन कार्यों को पर्दे के पीछे से Narendra Modi हैंडल कर रहे थे। परंतु Narendra Modi को इसके बदले में प्रमोशन नहीं मिला था, बल्कि पनिशमेंट मिली थी। कौन सी थी वो पनिशमेंट और कैसे Narendra Modi गुजरात के सी एम बने थे, आगे देखते हैं।
BJP आज चार सौ सीटों की बात कर रही है, एक तरीके से इनविंसिबल सी हो गई है। लेकिन BJP ऐसी कैसे बनी, तो उसके लिए यह समझना पड़ेगा कि Narendra Modi सी एम कैसे बने। तो उन्नीस सौ पचानवे के चुनावों में गुजरात के लोगों को BJP के रूप में एक ऑल्टरनेटिव मिला, जिसमें बात विकास और गवर्नेंस दोनों की हुई। केशुभाई पटेल इसमें सबसे बड़े नेता बन के उभरे, लेकिन शंकर सिंह वाघेला, जो कि एक लंबे समय से आर एस एस से जुड़े हुए थे, उनके अंदर की महत्वाकांक्षाएं इतनी अधिक बढ़ गई थी और साथ ही साथ पुरानी राइवलरी भी थी केशुभाई पटेल के साथ, तो वो केशुभाई पटेल को मुख्यमंत्री नहीं देख पा रहे थे। अब modi से पूछा गया कि आप इन दोनों में से किसको सपोर्ट करते हो, तो Narendra Modi ने सीधा सीधा केशुभाई पटेल का नाम ले दिया। इस सब का रिजल्ट यह निकला कि शंकर सिंह वाघेला ने विद्रोह कर दिया और अपने एम एल एज के साथ गुजरात में BJP को तोड़कर एक नई पार्टी महागुजरात जनता पार्टी वो बनाने की घोषणा कर दी और अपने विधायकों को लेकर Congress शासित मध्य प्रदेश भाग गए। गुजरात में अपनी सरकार बचाने के लिए भाजपा की केंद्रीय लीडरशिप ने वार्ता शुरू की और उसमें अटल बिहारी वाजपेयी ने केशुभाई पटेल को गद्दी से हटा दिया और सुरेश मेहता को सी एम बना दिया गया। शंकर सिंह वाघेला पर कोई कार्रवाई नहीं हुई और Narendra Modi को गुजरात से भगा दिया गया बिना किसी कसूर के। पर इस सब का ना क्षणिक लाभ ही मिला, क्योंकि थोड़े समय के बाद शंकर सिंह वाघेला Congress में जा मिले और आज लतीफ जैसे गैंगस्टर्स को महान कहते हैं। अब गुजरात से modi को हरियाणा भेज दिया गया। modi ने हरियाणा में आने के बाद गुजरात की ही तरह बैकएंड का काम संभाला। फिर इसके बाद हरियाणा से हिमाचल और फिर मध्य प्रदेश, इन सभी राज्यों में modi को भेजा गया, बस गुजरात नहीं बुलाया गया। इन तीनों ही स्टेट्स में modi ने वही काम किया जो गुजरात में कर रहे थे, यानी पार्टी को बिल्ड करने का काम। वहीं इन राज्यों में पार्टी के ऑफिसेज बहुत कम थे या थे ही नहीं, एडहॉक लेवल पे काम होता था। तो उन्होंने हर डिस्ट्रिक्ट में एक पार्टी ऑफिस बनवाने का काम शुरू किया। उन पार्टी ऑफिसेज को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और कम्युनिकेशन चैनल्स के थ्रू एक साथ जोड़ा। I T cell बनाए गए, मीडिया सेल बनाए गए और यहां तक कि सिविल एविएशन सेल्स बनवाए गए। ये बातें किसी दूसरी पार्टी में भी देखने को नहीं मिलती थी। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में modi को नेशनल जनरल सेक्रेटरी बना दिया गया भाजपा का और साथ ही वो पार्टी प्रवक्ता भी बन गए, नेशनल स्पोक्सपर्सन। उधर से गुजरात में उन्नीस सौ अट्ठानवे में भाजपा का फिर से उदय हुआ और इस बार फिर से केशुभाई पटेल को सी एम बना दिया गया। लेकिन दो हज़ार एक में भुज में हृदयगामी भूकंप आया और केशुभाई पटेल की बड़ी आलोचना हुई जिस ढंग से उन्होंने भुज के भूकंप को हैंडल किया था। केशुभाई पटेल के स्वास्थ्य को बहाना बनाकर अटल जी ने अधिक ना सोचते हुए अक्टूबर दो हज़ार एक में केशुभाई पटेल को हटाकर Narendra Modi को बाहर के राज्यों से गुजरात बुलाया और मुख्यमंत्री बना दिया गया। पर फरवरी दो हज़ार दो को गुजरात में कुछ ऐसा हुआ जो आज तक कोई नहीं भूला। modi के मुख्यमंत्री बनते ही उन्होंने अपने जीवन की सबसे बड़ी कठिनाइयों का सामना किया। जब वो मुख्यमंत्री बने तो उनके सामने भुज में हुई त्रासदी थी। वहां से लोगों को उबारने और उनको रिहेबिलिटेट करने की बड़ी स्ट्रगल थी और जिस प्रकार ये काम किया गया वो आज तक एक मॉडल बना हुआ है। लेकिन स्ट्रगल मात्र इतनी नहीं थी। उसके चार महीनों के बाद फरवरी के महीने में भीषण दंगों से पूरा प्रदेश जल उठा था। क्या क्या हुआ था तब, वो आगे देखते हैं। दंगे कैसे भड़के उसमें बहुत अधिक अंदर ना घुसते हुए अपने टॉपिक पर बने रहने का प्रयास करेंगे। तेईस फरवरी का दिन था। वी एच पी ने सौ दिन का पूर्ण आहुति यज्ञ शुरू किया और उसमें हर स्थान से लोग गए, गुजरात से भी गए। साबरमती एक्सप्रेस जिसकी कैपेसिटी मात्र ग्यारह सौ लोगों की होती है, उसमें लगभग सत्रह सौ कार सेवक अयोध्या से वापस जा रहे थे गुजरात। ट्रेन के रास्ते में एक स्थान आता है दाहोद, वहां दो हज़ार लोगों की भीड़ खड़ी होती है स्टेशन के ऊपर और उसी दाहोद में ट्रेन की दो बोगियों में आग लगा दी जाती है और उनसठ यानी उनसठ लोग उस आग में झुलस जाते हैं। modi सरकार उन उनसठ पार्थिव शरीरों को वी एच पी को हैंडओवर कर देती है। इस घटना के बाद लोगों के अंदर एक गुस्सा था, एक रोष था। फिर वी एच पी उन पार्थिव शरीरों को एक ओपन गाड़ी में अहमदाबाद में अपने कार्यालय में लेकर जाती है। वो गाड़ी जहां जहां से निकली वहां वहां एक भारी भीड़ राम सेवकों के अंतिम दर्शन करने के लिए बाहर निकल आई और लोगों में रोष तो भरा ही हुआ था। यही रोष अहमदाबाद में हुई उस हिंसा का कारण बना। परंतु यह अपने आप में मीडिया द्वारा रचा एक बहुत घिनौना झूठ था, क्योंकि पार्थिव शरीरों को रात के अंधेरे में रात्रि साढ़े तीन बजे लाया गया था।
बॉडीज को परेड कर दिया गया था।
परेड नहीं करा है, ये गलत प्रचार है। सोलह सिविल अस्पताल में ले गया गया और बंद एम्बुलेंस में उनके परिवार वाले अपने घर पर ले गए।
परंतु modi पर ब्लेम डालने में इस झूठ से काफी मदद मिली।
We meet a couple of police officers standing at a good three to four kilometer distance from the smoke clouds, and they're refusing to go any closer in. We had entered the township of Halol, Gujarat's major industrial hub, now in ruins.
Media पर उस समय बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होते थे, तो मीडिया ने इन दंगों को भयंकर रूप से कवर करना प्रारंभ कर दिया था। संदेश ने मुख्य पृष्ठ पर बड़ी बड़ी आदमी को जलाने वाली फोटो छापी थी। मीडिया ऐसे ऐसे स्थानों पर चली जाती जहां पर मुस्लिम पॉपुलेशन अधिक थी और बताती, देखो यहां तो पुलिस ही नहीं है। लोग टीवी देखकर उसी स्थान पर जाते और दंगा और अधिक भड़क जाता।
बरखा एक बाजार में खड़ी थी, सूरत में कोई कम्युनल वायलेंस नहीं हुआ था,
हम्म। थोड़ा सा दुकानें जली हैं, जैसे टिम्बर मार्केट मुस्लिम्स हैं।
एक आध छोटा मोटा घटना घटा होगा।
हाँ हाँ।
तो वो एक बाजार बंद था, वहां से वो खड़ी रही है। ये हीरों का बाजार है, ये है, यहाँ एक भी पुलिस वाला नहीं है, वगैरह वगैरह। मैंने उनको फ़ोन किया, मैंने कहा ये हुड़दंगबाजों को तुम एड्रेस दे रहे हो क्या? यहाँ कोई पुलिस वाला नहीं है, आप लोगों को इनवाइट कर रहे हो क्या?
तीन हिंदू लड़कियों के अपहरण की फेक न्यूज फैलती है और वडोदरा में भी दंगे फैलने लगते हैं।
वहाँ फैक्ट्री में वहाँ एक आग, आग लगी है जी I D C में।
आग लगी है?
हाँ, आग आग लगाई है, आग लगाई है।
किसी ने आग लगाई है कि आग लगी है? आग लगाई है। और फैक्ट्री किसकी थी सर?
फैक्ट्री हिंदू मुस्लिम मिक्स थे, इसमें एक पार्टनर मुस्लिम था, बाकी के सब पार्टनर हिंदू थे।
एन डी टी वी वडोदरा में हुई इन घटनाओं को तो कवर कर लेता है, पर यह नहीं बताता कि वो फेक न्यूज संदेश नाम के एक न्यूज़पेपर ने छापी थी। एक एक छोटी छोटी इंफॉर्मेशन बहुत बढ़ा चढ़ाकर ड्रामेटाइज तरीके से दिखाई जाती है।
But why would they burn down this tiny shack which had just two hundred rupees and destroyed one poor man's livelihood?
जो बातें कदाचित न्यूज भी नहीं बननी चाहिए थी, उसे भी न्यूज बनाया गया।
अंजार के अंदर उन्होंने न्यूज़ हाईलाइट किया कि हनुमान जी का मंदिर तोड़ा। मैंने कहा भाई तुम क्या कर रहे हो? नियम मैं बताता हूँ ना, मैंने कहा नियम है कि मंदिर मस्जिद ये जा वो बोलना नहीं चाहिए हम लोग।
टूटा था। हम्म
मैंने इंक्वायरी की, ये छोटा किसी पेड़ के नीचे नहीं छोटा सा ऐसा खड़ा करते हैं, उस पर किसी ने जाकर के एक इंडिविजुअल व्यक्ति ने कहीं तो भी उसको किया था, तो मामूली सा मामूली सा, जिसको इतनी बड़ी आग लगी हो तब ऐसे चीज उछालने से क्या होता है।
हम्म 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 हम्म। नुकसान पहुंचाया थोड़ा।
और फिर आफ्टरमैथ में शुरू होता है Narendra Modi पर पूरा आरोप मढ़ने का दौर, जो कि वर्षों तक चलता है।
हम जितना खुरेद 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 करके ऐसी घटनाओं का ढाई साल के बाद इतना पीसफुल राज्य प्रगति कर रहा है, हर क्षेत्र में प्रगति कर रहा है, लेकिन आप उससे बाहर नहीं आ पा रहे।
आपकी दोनों बातों से मैं सहमत हूँ।
नहीं इसलिए आ रहे नहीं नहीं आ रहे, इसका कारण यह है कि आपके मन में एक एजेंडा है। आपको लगता है कि इतनी बड़ी घटना हुई, एक व्यक्ति के शासन में हुआ, और हम मीडिया के लोग इस आदमी को सजा नहीं दिला पाए। जब तक हम उसको सजा नहीं दिला पाएंगे हम चैन से बैठेंगे नहीं। मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं, अगर मैं कहीं गुनहगार नजर आता हूं आप मुझे फांसी पर लटका दीजिए।
मीडियाकर्मी जो एक दंगे को ढंग से कवर तक नहीं करते थे, वो मीडियाकर्मी पूरे पूरे वर्ष केवल एक ही काम करते हैं।
The fact is, Praveen Togadia was the most powerful man in Gujarat in two thousand two. Narendra Modi should have the courage to admit that and say Togadia ran the riots. That's the truth of Gujarat. Madhu was not there. I spent a full year there. That's the difference.
तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी पर इतना प्रेशर बना दिया जाता है कि उन्होंने modi को राजधर्म निभाने का निवेदन कर दिया।
मेरा एक ही संदेश है कि वो राजधर्म का पालन करें।
मीडिया ने modi को अपराधी मान लिया था। जो अधिकार न्यायपालिका का था या जज का था वो मीडिया करने लगी थी और उन्हें अपराधी साबित करने के लिए प्रयास आज तक चल रहे थे, क्योंकि गुजरात फाइल्स नाम की एक पुस्तक राणा अयूब ने अभी लिखी है थोड़े दिन पहले, और बी बी सी documentary अभी बनाती है थोड़े दिन पहले, जिसे आज की सरकार बैन कर देती है। पर केवल मीडिया ही नहीं, ऑपोजिशन ने भी modi को अपराधी मान लिया था।
कि यहाँ ऐसे तत्वों को आप कभी कामयाब नहीं होने देंगे जो जो जहर की खेती करते हैं।
बॉलीवुड से भी कई फिल्में गुजरात दंगों पर बनती हैं, जिसमें स्टेट को जिम्मेदार दिखाने के लिए पूरे प्रयास किए जाते हैं। लेकिन इस बात की चर्चा कम ही स्थानों पर दिखती है कि गुजरात सरकार ने दंगा रोकने के लिए राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, इन तीनों ही पड़ोसी राज्यों से पुलिस फोर्स मांगी थी, पर तीनों ही स्थानों पर ऑपोजिशन की सरकार थी, तो किसी ने भी अपनी फोर्स गुजरात को नहीं दी।
गुजरात सरकार ने मध्य प्रदेश की सरकार को, महाराष्ट्र की सरकार को, राजस्थान की सरकार को तुरंत फैक्स चिट्ठी भेजी कि मुझे तत्काल पुलिस की मदद चाहिए, आपका पुलिस फोर्स मेरे यहां भेजिए। तीनों Congress rule state, I am talking about two thousand two Farooq साहब। और इन्होंने मना कर दिया।
मीडिया के हर अंग ने modi को मुस्लिम विरोधी तो दिखा दिया, लेकिन यह नहीं दिखाया कि गुजरात के चार सौ गांवों से छह हज़ार मुसलमान हज करने गए थे। लेकिन मीडिया, Congress, भाजपा के इस चूहा बिल्ली के खेल के इतर नानावटी कमीशन अपना काम कर रही थी, जिसका काम था दंगों की जांच करना। इस कमीशन ने modi और गुजरात सरकार दोनों को क्लीन चिट दे दी। साथ ही यह भी बताया कि गोधरा में जो भी हुआ वो सब प्री प्लान्ड था। फिर दो हज़ार चार में सेंटर में सरकार चेंज होती है और केंद्र सरकार बदलते ही एक नए कमीशन उमेश चंद कमेटी का गठन किया जाता है और मात्र चार महीने की इन्वेस्टिगेशन में वो बात लिख दी जाती है जो Congress के नेता पिछले दो वर्षों से बोल रहे थे। फिर दो हज़ार आठ में सुप्रीम कोर्ट ने एक एस I T का गठन किया और modi को दस दस घंटे ग्रिल किया गया। यह स्वतंत्र भारत में पहली बार हुआ था कि एक राज्य के मुख्यमंत्री को इस प्रकार से ग्रिल किया हो। इस एस I T ने जांच की और अंत में modi को क्लीन चिट मिल गई। लेकिन दूसरी ओर मीडिया की व्यथा अलग चल रही थी।
A Supreme Court-appointed panel has now asked Gujarat Chief Minister Narendra Modi to appear before it. Will this dent Narendra Modi's image, or will it, as many are arguing, only reinforce his strength within Gujarat, which is mostly what happens every time you try and take Narendra Modi back to two thousand two?
Media को भी समझ आ रहा था कि दो हज़ार दो के बारे में बात करने से modi की इमेज बेटर हो रही है और वो धीरे धीरे हिंदू हृदय सम्राट बनते जा रहे हैं। और आज मीडिया मात्र एक ही बात बोलती है कि काश दो हज़ार दो के बाद आडवाणी जी ने अटल जी की बात मान ली होती। पर ये जो इमेज बेटर हो रही थी ये कैसे हो रही थी, इसके पीछे modi ने क्या कुछ किया, और कैसे सबको हेड्स ऑन लिया और कैसे BJP को इनविंसिबल बना दिया, वो आगे देखते हैं। पिछले अध्याय में हमने देखा कि कैसे सब कुछ, चाहे मीडिया हो, ऑपोजिशन हो, बॉलीवुड हो या केंद्र में Congress की या भले ही केंद्र में BJP की सरकार हो, सब एक तरीके से modi के अगेंस्ट थे। और यही नहीं, modi के अगेंस्ट वी एच पी भी थी, विश्व हिंदू परिषद। प्रवीण तोगड़िया और modi के टर्म्स अच्छे नहीं थे, यानी Modi was against many odds. फिर भी कैसे modi ने इतनी नेगेटिविटी को अपने लिए पॉजिटिविटी में बदल दिया, कैसे? इसके दो मंत्र थे, पहला डेवलपमेंट और दूसरा हिंदुत्व, जिसके बारे में अभी आगे बात करेंगे। लेकिन इन मंत्रों के अलावा एक जादू भी था modi के पास, शब्दों का जादू। modi को राजनीति खेलनी आती थी। कोई मीडिया या ऑपोजिशन यदि कुछ modi के विरोध में बोलती तो उसे कुछ इस प्रकार से बना दिया जाता मानो वो अटैक modi के ऊपर नहीं हुआ, अपितु पूरे गुजरात के ऊपर कर दिया गया हो। सोनिया गांधी ने modi को मौत का सौदागर बोला और Narendra Modi ने उसका उत्तर देने के लिए कुछ ये शब्द चुने।
ભાઈઓ બહેનો, મને કહો, શું તમે ગાંધીનગરની ગાદી પર મોતના સોદાગરને બેસાડ્યો છે? શું તમે જેને બેસાડ્યો છે એ મોતનો સોદાગર છે? શું ભાઈઓ બહેનો, તમારું અપમાન નથી? શું આ ગુજરાતનું અપમાન નથી? શું આ સાડા પાંચ કરોડ ગુજરાતીઓનું અપમાન નથી? ભાઈઓ બહેનો, આ ગુજરાતનું અપમાન કરનાર સોનિયાબેનનો બદલો લેવો જોઈએ.
जब modi स्टेज पर चढ़ते तो नारे लगते, देखो देखो कौन आया, गुजरात का शेर आया। अक्सर ऐसे नारे होते हैं, देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। लेकिन यहां पर गुजरात का शेर आया बोला गया ताकि गुजराती अस्मिता से, गुजराती प्राइड से जुड़ा जा सके।
देखो कौन आया, गुजरात का शेर आया। देखो देखो कौन आया, गुजरात।
जो गुजरात अपने आप को गांधी के गुजरात के रूप में देखता था, वो गुजरात अब अपने आप को modi के गुजरात के रूप में देखना सीख चुका था। और modi की गुजराती प्राइड से जुड़ने वाली स्ट्रैटेजी को फिर BJP ने राजस्थान में भी कॉपी करने का प्रयास किया, यानी फॉर्मूला हिट था। अब जादू से हटकर मंत्रों की बात करते हैं। डेवलपमेंट जो कि किसी भी सरकार का मूल कार्य होता है, इंडिया टुडे इसी डेवलपमेंट के आधार पर बेस्ट सी एम को ढूंढा करता था और पोल कराया करता था। दो हज़ार दो से दो हज़ार दस तक पांच बार modi बेस्ट सी एम का पोल जीते थे। ना केवल गुजरात में बल्कि पूरे भारत के पोल में भी modi ही बेस्ट सी एम बन के आ रहे थे। पर जिस व्यक्ति को कहीं से भी सपोर्ट नहीं मिल रहा था, मीडिया दिन रात गाली दे रही थी, बॉलीवुड क्रिटिसाइज कर रहा था, वो बार बार बेस्ट सी एम कैसे बन रहा था?
उत्तर छुपा था कुछ कार्यों में। कैसे कार्य? आज भी देश के कई राज्य ऐसे हैं जहां चौबीस घंटे बिजली नहीं आती। गुजरात ने ये काम तब कर दिया था जब इसके बारे में कोई बोलता भी नहीं था, जब कोई चौबीस घंटे बिजली देने के बारे में सोचता भी नहीं था। उस समय गुजरात अपनी लागत से सरप्लस बिजली पैदा करके दूसरे राज्यों को बेचकर अठारह सौ करोड़ रुपए कमा रही थी। दो हज़ार चार तक गुजरात के जिन गांवों में आठ घंटे बिजली आ रही थी, गुजरात की ज्योतिग्राम योजना ने उन्हें चौबीस घंटे बिजली देनी शुरू कर दी। और इन कामों को modi ने हर मंच से बोला।
और मित्र, हिंदुस्तान का गुजरात एक ऐसा राज्य है जहां सभी अठारह हजार गांव में चौबीस घंटे थ्री फेज अनइंटरप्टेड पावर मिलती है।
गुजरात बेसिकली पांच भागों में डिवाइडेड है, जो आपको स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा। इन पांच भागों में से तीन भाग कच्छ, सौराष्ट्र और नॉर्दर्न गुजरात, तीनों के पास बहुत कम जल था। और अभी से नहीं, उन्नीस सौ पचास से दो हज़ार तक पचास वर्षों में यहां छब्बीस बार पूर्ण सूखा पड़ा था। जो ग्राउंड वाटर लेवल पच्चीस से तीस मीटर हुआ करता था उन्नीस सौ अस्सी तक, वो अब गिर के डेढ़ सौ से ढाई सौ मीटर हो चुका था। यानी और थोड़े वर्ष कुछ ना होता तो पचास लाख लोग इस एरिया से माइग्रेट कर जाते और ये भाग पूर्ण रूप से रेगिस्तान बन जाता। modi ने सी एम बनने के बाद इस पर कई एस्पेक्ट्स में काम किया और प्रॉब्लम को सॉल्व किया। और ये डेवलपमेंट का काम ना हर क्षेत्र में हुआ, चाहे एजुकेशन हो, हेल्थ केयर हो, विमेन एंड चाइल्ड वेलफेयर हो या लॉ एंड ऑर्डर हो। और यही कारण था कि इंडिया टुडे की मैगजीन modi को एक और master divider, hero of hatred कह रही थी और दूसरी ओर modi उन्हीं के पोल में बेस्ट सी एम बन रहे थे। कोई मीडिया modi को डेवलपमेंट के ऊपर घेर नहीं पा रही थी और modi नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों प्रकार के डिस्कशन से भरे रहते थे। दूसरा मंत्र था हिंदुत्व। BJP ने अटल जी के नेतृत्व में मॉडरेट सरकार चलाई, जिसमें राम मंदिर के बारे में या हिंदू कॉजेज के बारे में बहुत कम बात होती थी। गठबंधन की सरकार की मजबूरियां समझ आ सकती हैं, लेकिन भाजपा हिंदुत्व से थोड़ी सी पृथक तो हो ही रही थी। फिर चाहे वो आडवाणी जी का पाकिस्तान जाकर जिन्ना की कब्र पर नमन करके जिन्ना को सेक्युलर कहना हो, या फिर दो हज़ार नौ के चुनावी प्रचार में राम मंदिर या हिंदुत्व के मुद्दों का बहुत कम उठना हो, modi पर ऑपोजिशन अटैक कर रही थी कि modi गुजरात में किसी अल्पसंख्यक को टिकट ही नहीं देता है
Only one question to Modi ji. How many tickets did you give to Muslims in Gujarat?
या फिर modi स्कल कैप नहीं पहनता है।
इसके बाद सवाल खड़ा हुआ कि modi ने इमाम के हाथों से टोपी क्यों नहीं पहनी। इसी बात पर विवाद खड़ा हो गया।
और ऑपोजिशन ने जितनी बार ऐसे मुद्दे उठाए, modi हिंदुत्व के उतने निकट आते चले गए। विपक्ष के बड़े नेता आडवाणी को कम, modi को अधिक अटैक कर रहे थे और इस सब से modi एक नेशनल लीडर बनकर उभर रहे थे। और फिर दो हज़ार चौदह में पी एम के कैंडिडेट बन गए। दो हज़ार चौदह में सरकार बनना संभव था, पर दो सौ बहत्तर के आंकड़े के पार जाना यह किसी ने नहीं सोचा था। BJP के लिए कैसे संभव हुआ, वो आगे देखते हैं।
Modi अब बड़े नेता बन गए थे, उनकी पकड़ बाहर के प्रदेशों में भी हो रही थी। दो हज़ार नौ में BJP के कैंपेन और आडवाणी जी दोनों को जनता ने नकार दिया था। दो हज़ार चौदह से पहले Congress की हालत करप्शन में लिप्त होने से और इंडिया अगेंस्ट करप्शन जैसे आंदोलनों से दोनों से खराब हो चुकी थी। BJP की जीत का अच्छा मौका था, पर पार्टी में पीएम उम्मीदवार के नाम पर बड़ी कंफ्यूजन थी। दो हज़ार तेरह में पणजी में BJP ने एक मीटिंग रखी, जिससे पहले यह तो तय हो गया था कि modi को दो हज़ार चौदह चुनावों में अगर पीएम उम्मीदवार ना भी बनाए तो कम से कम एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो अवश्य दी जाएगी। तो मात्र इस बात तक से BJP के बड़े नेता जैसे आडवाणी, यशवंत सिन्हा, उमा भारती, वरुण गांधी, रविशंकर प्रसाद, जसवंत सिंह और भी अन्य कई रुष्ट हो गए। उधर से nitish kumar जो कि BJP के अलाई थे, उन्होंने भी कहना शुरू कर दिया, अगर modi को पीएम कैंडिडेट बनाया तो समझिए संधि समाप्त। अब गोवा की इस मीटिंग में modi को भी बुलाया गया था, तो modi गोवा के एयरपोर्ट पहुंचे और जैसे ही वो एयरपोर्ट से बाहर निकले तो एक बहुत बड़ी भीड़ मात्र modi को देखने आई हुई थी। मुख्य बात यह है कि इसी एयरपोर्ट से अन्य BJP के नेता भी गए थे, पर भीड़ मात्र modi के लिए थी। और इस इंसिडेंट ने उस मीटिंग की टोन अपने आप ही सेट कर दी थी। और यह अंडर करंट ना पहले से ही चल रहा था। जिस हिसाब से इमेज और रीच दोनों modi को मिल रही थी, तो कई पत्रकार, आम लोग या साधु संत उन्हें सेंटर में प्रधानमंत्री देखते थे। दो हज़ार पाँच में साधु उन्हें प्रधानमंत्री बोल रहे थे
उस समय जब मिलते थे तो मेरी दाढ़ी इतनी सफेद शायद नहीं थी ना। नरेंद्र जी प्रधानमंत्री थे, मुख्यमंत्री नहीं कहा प्रधानमंत्री।
और modi के पीएम बनने का प्रश्न दो हज़ार आठ में तत्कालीन प्रधानमंत्री से भी पूछा जाता था।
Without discussing the merits of Mister Narendra Modi, I sincerely believe that it would be disastrous for the country to have Narendra Modi as the Prime Minister.
दो हज़ार बारह में गुजरात चुनाव जीतने के बाद कुछ ऐसे नारे लगे।
गुजरात तो अभी झांकी है।
दो हज़ार बारह में ही एन डी टी वी ने शो चलाया जिसमें बात हो रही थी कि क्या modi पीएम बनेंगे।
Clearly, the victory lap is now seeking to take him from Ahmedabad straight to New Delhi.
अब गोवा के पणजी में जो मीटिंग चल रही थी ये लंबी चली और अभी तक कोई कंक्लूजन नहीं निकला था कि किसको पीएम कैंडिडेट बनाया जाए। अंत में पार्टी प्रेसिडेंट राजनाथ सिंह का भाषण था। उन्होंने अपने भाषण में सीधा सीधा modi का नाम अनाउंस कर दिया और उसके बाद इतनी तालियां बजी, इतनी तालियां बजी कि वो रुकने का नाम नहीं ले रही थी। पर एक पक्ष प्रसन्न नहीं था, फिर भी उन्हें मनाने का काम राजनाथ सिंह ने किया। modi का नाम पी एम कैंडिडेट के लिए अनाउंस हुआ और जैसे जैसे चुनाव निकट आए, बड़े बड़े न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज पर एड छपी कि अपने कैंडिडेट का नाम याद रखने की कोई आवश्यकता नहीं है, कमल पर वोट देना मतलब modi को वोट देना है। इलेक्शन कैंपेन के लिए प्रोफेशनल हायर हो चुके थे। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का प्रयोग चुनावों में BJP की साइड से किया जाने लगा था। सोशल मीडिया के प्रयोग से Congress हिल चुकी थी और अब की बार modi सरकार जैसे क्रिएटिव नारे बनाए गए थे।
अब बहुत हो गया। बिजली के लिए तरसाने वालों जनता माफ नहीं करेगी।
चलो हालात बदले, देश की सरकार बदले, भाजपा को वोट दे, अब की बार modi सरकार।
modi की स्पीच का सोशल मीडिया पर लाइव टेलीकास्ट होता था और modi modi के नारों से वो रैलियां गूंज उठती थी। ये तो खैर आम बात थी, पर Rahul Gandhi की रैली भी modi modi के नारों से गूंज उठती थी।
इस रैली में modi जिंदाबाद के नारे लगाए गए हैं।
और तभी पाकिस्तान की साइड से जम्मू कश्मीर में इन्फिल्ट्रेशन हुई। हमारे दो जवान वीरगति को प्राप्त हो गए। उनमें से एक की बॉडी को तो म्यूटिलेट तक कर दिया गया था, जिसके कारण देश में क्रोध था और मनमोहन सिंह अब पहले से अधिक निर्बल लग रहे थे। और ऐसे में modi और सुषमा स्वराज के बड़े बयान आए, जिसमें सुषमा जी ने कहा,
अगर ये सिर नहीं आए तो उनके तो दस सिर आए।
और उसके बाद modi का छप्पन इंच के सीने का भाषण आ गया, जिससे modi को भयंकर ट्रैक्शन मिला। इतनी इतनी भीड़ modi की रैलीज में आ रही थी कि modi की रैली तक में बम ब्लास्ट कराए जाने लगे। एक आम आदमी modi से इतना कनेक्ट कर गया कि वो स्वतः modi का कैंपेन कर रहा था और ये कैंपेन इतना सफल रहा कि BJP ने अपने दम पर सरकार बना ली, जो राजीव गांधी के बाद पहली बार बिना गठबंधन की सरकार थी। पर चुनाव जीतने के बाद ऐसा क्या हुआ कि आज चार सौ पार की बात हो रही है, वो आगे देखते हैं।
देखिए, दो हज़ार चौदह तक जो BJP की यात्रा थी वो सबसे कठिन थी, पर Narendra Modi के पीएम बनने के पश्चात BJP एज एन ऑर्गेनाइजेशन एक इतनी पावरफुल इलेक्शन मशीन बन चुकी है जिसका भारत में और कदाचित विश्व में कोई सानी नहीं है, जिसके भीतर अमेजिंग डिसिप्लिन है और आम कार्यकर्ता सर्वोच्च पदों तक पहुंच पाता है, जिसके पास सरकार के अच्छे कार्यों को लोगों तक पहुंचाने का सामर्थ्य भी है और प्रोपेगेंडा फैलाने का सामर्थ्य भी, जिसके पास ब्लॉक लेवल तक एक्टिव फुट सोल्जर्स हैं और हाई टेक्नोलॉजी से लेस स्टेट और सेंट्रल ऑफिसेज भी, और जिसके पास विपक्ष की सरकारें गिराने का श्रूडनेस भी है। अब इनमें से कई सारी चीजें इमोरल हैं, पर राजनीति का चरित्र यही है। सत्ता में हो या विपक्ष में, मोरालिटी राजनीति में केवल भाषणों में ही दिखती है। BJP आज वो गेम Congress से बेटर खेल रही है जिसमें Congress चैंपियन थी। कैसे बनी BJP एक इलेक्शन विनिंग मशीन? कहा जाता है कि दो हज़ार चौदह के जीत के बाद राजनाथ सिंह पार्टी प्रेसिडेंट बनकर ही रहना चाहते थे, पर Narendra Modi के इंटरवेंशन के बाद Amit Shah party president बने और राजनाथ सिंह गवर्नमेंट में आ गए। Amit Shah से पहले BJP एक हॉरिजॉन्टल स्ट्रक्चर पर चलती थी, जिसे Amit Shah ने एक कॉर्पोरेट स्टाइल वर्टिकल स्ट्रक्चर में बदल दिया, जिसमें हर कार्यकर्ता को टास्क एलोकेट होते हैं और टारगेट सेट होते हैं, जिसमें टेक्नोलॉजी का अडॉप्शन एक नॉर्मल चीज है, चाहे वो मिस कॉल करके मेंबरशिप ड्राइव के लिए ही क्यों ना हो। बेसिकली BJP के स्ट्रक्चर को आर एस एस के स्ट्रक्चर जैसा कर दिया गया था। पार्टी में एक ऐसा कल्चर डेवलप किया गया जहां एक छोटा कार्यकर्ता भी किसी राज्य का सी एम बनने के बारे में सोच सकता है और इसी कारण छोटे से छोटा कार्यकर्ता पार्टी के लिए काम कर रहा है। ऐसा दूसरी पार्टियों के साथ नहीं है।
हमारे यहाँ बहुत डीप रिसर्च के साथ हर कार्यकर्ता को वॉच किया जाता है, उसकी एक्टिविटीज़, उसकी हिस्ट्री, उसके उसके रिस्पॉन्सेज, और एक बहुत बड़ा डाटा बैंक हमारे पास है।
चुनाव जीतने के लिए स्ट्रैटेजीज पर काम किया गया। उदाहरण के लिए उन जातियों को ढूंढा गया जो पावर स्ट्रक्चर का अंग नहीं थी पर वोट बैंक जरूर थी, उन्हें टिकट दिया गया और इनसे S C, S T, O B C सभी वर्गों के अंदर वोट प्रतिशत बढ़ गया। चुनाव पैसों से लड़ा जाता है। आज BJP के पास चुनाव लड़ने के लिए सबसे अधिक पैसा है जो उसे इलेक्टोरल बॉन्ड के रूप में मिलता है। पहले और दूसरे नंबर का अंतर देखिए। BJP के पास जहां पर छह हजार पांच सौ छियासठ करोड़ रुपए मिले, वहीं Congress के पास ग्यारह सौ तेईस करोड़ रुपए। हालांकि जब इस पूरे फंड को नंबर ऑफ एम पी से डिवाइड कर दिया जाता है तो पर एम पी Congress के पास अधिक आता है। दो हज़ार सत्रह में Narendra Modi ने कहा था कि दो हज़ार उन्नीस के चुनाव मोबाइल फोन पर लड़े जाएंगे और देश के बड़े क्षेत्र में ऐसा हुआ भी। दो हज़ार उन्नीस के चुनाव एक केयरफुली क्राफ्टेड कैंपेन था जिसमें इंडिविजुअल वोटर्स तक को टारगेट किया गया था डेटा मैपिंग के थ्रू, और जिसे कंट्रोल किया जा रहा था एक सौ साठ वॉर रूम से। और कहा तो यहां तक जाता है कि एस ए पी और ओरेकल जैसी कंपनीज की हेल्प ली गई थी BJP के द्वारा दो हज़ार उन्नीस के इलेक्शन से पहले, जो पार्टी को रियल टाइम एनालिसिस में हेल्प कर रही थी। आज ऑपोजिशन का I T cell कदाचित BJP से बेटर ऑर्गेनाइज दिखाई पड़ता है, पर BJP एज अ होल एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन सेटअप है जो रूथलेस है चुनाव जीतने के लिए, जो अपनी शक्ति बढ़ाता है और विपक्ष को कमजोर करता है। कुछ विशेषज्ञ तो ये तक कहने लगे हैं कि आने वाले दशकों तक ये डोमिनेंट रहेगा, पर प्रधानमंत्री अगले हजार साल तक की बात कर रहे हैं।
तीसरा कार्यकाल अगले एक हजार वर्षों के लिए एक मजबूत नींव रखने का कार्यकाल हो।
और ऐसे वेल ऑयल्ड सिस्टम को यदि ऐसी सरकार का साथ मिल जाए जिसने करोड़ों लोगों को बैंक अकाउंट्स दिए, टॉयलेट्स दिए, पक्के घर दिए, गैस सिलेंडर, नल से जल, बिजली फ्री चिकित्सा जैसी चीजें दी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जैसी सुविधा दी, तो उसे हराना और मुश्किल हो जाता है। कोई भी सरकार कंप्लीट नहीं होती और इस सरकार पर भी कई प्रश्नवाचक चिन्ह हैं। पॉलिटिक्स में कोई दूध का दूल्हा नहीं होता, ये मेरा मानना है। BJP भी नहीं है। डेमोक्रेसी अवेलेबल ऑप्शंस में से सबसे कम ईविल को चुनने का खेल है और इस खेल में BJP एक इलेक्शन विनिंग मशीन बन चुकी है, जिसने दो हज़ार उन्नीस में हारी उन एक सौ तैंतीस सीटों को चिन्हित किया हुआ है जो उसके आंकड़े को चार सौ पार ले जाएंगी।
इस इलेक्शन मशीन को बनने के पीछे पचास साल तक खेला गया एक खेल है, जिस खेल के सबसे प्रमुख खिलाड़ी Narendra Modi हैं। आप अपने विचार इस विषय पर कमेंट्स में जरूर लिखें। वीडियो को शेयर और लाइक अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना छोड़ें। Astrotalk का फ्री ट्रायल अवश्य लें, link डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में है। पुनः मिलते हैं अगले एपिसोड में।